जैहन दोस्तों आज मैं G20 के बारे में बात करूँगा G20 विश्व की अग्रणी अर्थव्यवस्थाओं और एरोपिय संग की 19 का समू है यह विश्व की अग्रणी अर्थव्यवस्था वाले देसों को एरोपिय संग के साथ मिलाता है इसके सदस्य देशों की कुल GDP विश्व GDP की 80% है और विश्व ब्यापार का 75% है इसके सदस्य देशों की कुल आवादी में 60% की हिस्सेदारी है G20 विश्व की विख्षित अर्थव्यवस्था और प्रमुक विकासिल अर्थव्यवस्था का अंतर सरकारी समू है भारत 8 सितंबर 2013 से 10 सितंबर 2013 तक G20 लीडर्स के सम्मिट की मेजवानी कर रहा है एक दिसंबर 2022 से 30 नमंबर 2023 तक G20 की अदक्स्ता भारत के अंतरगत होगी G20 के फॉंडिंग मेंबर होने के रूप में भारत दुनिया भर के कमजोर लोगों को प्रभावित करने वाले मुद्दों को उठाने में इस मंच का उप्योग किया है अब भारत की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होगी कि G20 के विचारों और लक्षियों को रच्छा करने के साथ साथ भूरा नितिक मत भेदों को चलते इसे विखंडित होने से बचाने की है भारत ऐसे समय में G20 की मेजवानी कर रहा है जब अंतराष्टिय राजनीति में तेजी से वदलाव आया है रूश इक्रेन युद्ध के में भारत की तठास्त नितिके चलते अमेर्का और पक्षमी देशों में मत भेद उभर कर सामने आई है G20, BTA अस्थिर्ता बोर्ड, अंतराष्टिय स्रम संगठन, अंतराष्टिय मुद्राकोष, आर्थिक सहयोग एबं विकास संगठन वर्ल्ड बैंक संजुक्त राष्ट और वर्ल्ड ब्यापार संगठन के साथ मिलकर काम करता है आने संगठनों को भी G20 की महत्रपुर्ण बैटक में हिस्सा लेने के लिए आमंतरित किया जाता है भारत G20 क्रात्मिक ताउं के मजबूत करने की प्रिक्रिया में है चल रही बाचेत, नियाई संगत, समावेशी, सत्त विकास, लाइफ, महला ससक्तिकरन, डिजिटल सरवजनिक बुनियादी धांचे और तक्निक के इर्द गर्द घूंती है एक प्रमुख विकासिल देश के रूट में अंतरराष्टिये आर्थिक और वीतिये प्रनाले की अस्थिर्ता में भारत की महद्द पुर्ण हिस्सेदारी है G20 के अन्य मुद्दे जैसे आतंकबाद के विरोध में सहियो, खादी सुरक्चा, उर्जा सुरक्चा, डम्लुटियो में सुधार, अर्थिक स्थिर्ता जैसे मुद्दे को विश्व के कई देशों के बीच एक मत निर्नाय का निर्मान करने में भारत हमेशा से प्रगतिसील रहा है G20 का लोगों में कमल और बसुधायव कुटुम कम चित्वित है विश्व के सद्वि में विनासकारी, महमारी, संघर्षों, बहुत सारी आर्थिक अनिश्यताओं के बाल के प्रभाव से भुजर्ब रहा है ऐसे में G20 लोगों में कमल एक आसा का प्रतिनिद्रत्व करता है बसुधायव कुटुमकम विश्व के प्रति भारत की करुणा का प्रतिक है कमल विश्व को एक साथ लाने में भारत की सांस्कृतिक विरासत और विश्वास को चित्रित करता है आज का विडियो इतना ही मैं उपंद्र कुमार सिनहा रिटार्ड सिनियर, बैंक और डिटर और पेशे से वकील आप इस विडियो को लाइक सब्सक्राइब और सेर करें धन्यबा